नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आज के हमारे इस वीडियो में। लोगों की एक बहुत बड़ी समस्या यह है कि उन्हें ये नहीं पता कि बोलते समय हमें किन अंगों का इस्तेमाल करना है। बोलने के लिए जो अंग इस्तेमाल होते हैं, मसलन कंठ, जीभ, तालू, मसूड़े, इसके अलावा दांतों का बहुत बड़ा रोल है और साथ ही हमारे होठ, नाक का भी इसमें एक रोल है। लेकिन अगर आपको ये पता चले कि जो हमारी वर्णमाला है, हिंदी की जो वर्णमाला है, वो एक बहुत अच्छे तरीके से, सुनियोजित तरीके से तैयार की गई है। उसमें जो वर्णों के उच्चारण हैं, अगर आपको वो समझ में आए तो आपको ये समझ में आएगा कि हमें किस वर्ण का कहाँ से, किस अंग से इस्तेमाल करना, उच्चारण करना है। लोगों की जो समस्या है वो ये है कि उन्हें रा और डा इसके उच्चारण में कंफ्यूजन होता है। रा की जगह डा, डा की जगह रा बोलते हैं। इसको लेकर मैंने एक वीडियो बनाया है। ला को लेकर उनमें काफ़ी उच्चारण की दिक्कत होती है। होठ भिड़ने वाले जो होठ से जो उच्चारण होने वाले वर्ण हैं उनमें उनको समस्या का सामना करना पड़ता है। आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि हमारी जो वर्णमाला है वो असल में है क्या। आपको अगर ये पता चलेगा कि इस वर्णमाला में कौन सा जो वर्ण है वो कहाँ पर है, तो आपको समझ में आएगा कि उसका उच्चारण हमें किस अंग से करना है। फिर आपका ये कंफ्यूजन दूर नहीं होगा। देखिए, मैं आपको सीधी भाषा में समझाता हूँ, क्योंकि जब हम वर्णमाला और इस तरह के शब्द इस्तेमाल करते हैं तो आपको लगता है कि आपको हिंदी का बहुत बड़ा जानकार होना चाहिए, आपको हिंदी समझ में आनी चाहिए, हिंदी आपका पढ़ाई का विषय होना चाहिए, स्पेशलाइजेशन उसमें होना चाहिए। ऐसा कुछ नहीं है। देखिए, आपको समझना सिर्फ इतना सा है। हमारा जो वर्णमाला में जो स्वर हैं, स्वर में अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, ऐ, ओ, औ, अं, अ, इसमें आप देखिए हमारा जो आ, आ, सिर्फ आ, गला हवा के लिए इस्तेमाल होता है। इसके अलावा जीभ, होठ, तालू, आ, ये कुछ भी हमें इस्तेमाल नहीं करना होता। अब आती है बात उसके बाद व्यंजन की। व्यंजन यानी कि क, ख, ग, घ, ना, च, छ, ज, झ, न, ये जो वर्ण हैं ये बड़े आ, सही तरीके से इनका एक श्रेणी बनाई गई है। मसलन हम पहली वर्णमाला की बात करते हैं, क की। क का जो उच्चारण होता है वो हमारे कंठ से होता है। हमारे देखिए, आप जैसे जैसे वर्णमाला में नीचे जाएंगे वैसे वैसे हम यहाँ से यहाँ की तरफ बढ़ने लगते हैं। वर्णमाला है जो उनके उच्चारण की जो जगह है वो बदलती जाती है। क, ख, ग, घ, घ, च, छ, ज, झ, न, त, थ, द, ध, न, ट, ठ, ड, ढ, न, प, फ, ब, भ, म। आपने देखा यहाँ से लेकर यहाँ तक शुरू हुई और ये वर्णमाला इस तरह से चली। तो आपको ये समझना ज़रूरी है कि इन वर्णमाला में हम कौन से अंक का इस्तेमाल करना है, यहाँ से शुरू होना है और आगे तक उसको हमको बढ़ना है। आने वाले वक्त में जो मैं आपको वीडियो बताऊंगा उसमें हम हर वर्णमाला का लेकर बताएंगे आपको कि किस तरह से और किस अंग से इसका उच्चारण और कैसे करना होता है, फ़र्क क्या है हमारी अलग-अलग वर्णमालाओं के उच्चारण में। पहला जो आ, मैंने आपको बताया कि क, ख, घ, देखिए कई तरह की चीज़ें होती हैं।
का वाले में जो लास्ट वाले हैं, ऐसी तरह इसी तरह से जो चा है उसमें जो लास्ट वर्ण है ये सभी नासिक्य हैं। का वाला जो है वो है हमारा कंठ से इस्तेमाल होता है, इसलिए कंठ है। इसके बाद हम तालु से उच्चारण होने वाले वर्णों की बात करें तो वह है तालव्य। फिर उसके बाद हम जो हमारा मसूड़ा होता है उसके अंदर वाला जो हिस्सा होता है वो होता है मूर्धन्य। फिर इसके बाद आता है दंत्य और फिर आता है ओष्ठ्य। और सबसे लास्ट में इन सभी वर्णमालाओं में जो सबसे अण अण ये जो अ, ये जो शब्द हैं, ये जो वर्ण हैं, ये सभी नासिक्य हैं क्योंकि इसमें नाक का इस्तेमाल होता है। तो आपको ये समझना होगा कि हमें कैसे इन शब्दों का उच्चारण करना है, लेकिन उससे पहले ये समझना ज़रूरी है कि ये किस वर्णमाला का है और इसमें कौन सा अक्षर, कौन सा अंग हमारा जो है वो इस्तेमाल हो रहा है। तो आने वाले वीडियो में मैं आपको इसी बारे में बताऊंगा। फिलहाल ये वीडियो आपको कैसा लगा, ये ओवरऑल एक जानकारी है ताकि आप ये समझ सकें कि हम हर वर्ण के उच्चारण में अलग अंग का इस्तेमाल करते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हाँ, सब्सक्राइब ज़रूर करें। और सब्सक्राइब करने के बाद उसके आगे जो बेल आइकन है उस पर ज़रूर हिट कर दें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो बनाऊं तो आप तक उसकी जानकारी ज़रूर पहुंच जाए। आने वाले वीडियो में हम विस्तार से इसके बारे में बात करेंगे। इस वीडियो को देखने के लिए शुक्रिया। नमस्कार।